हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे चैनल BTEUP Study Point में स्वागत है। दोस्तों, हम आपके लिए बहुत ही बड़ी अपडेट लेकर आए हुए हैं, polytechnic counselling से रिलेटेड है। जैसा कि दोस्त आप सभी लोगों को पता होगा कि जो आपकी काउंसलिंग प्रक्रिया होती थी उसमें आपको कुछ फीस पे करने होते थे, लेकिन इस बार का पूरा सिस्टम आपका चेंज कर दिया गया है। यहाँ पे आपको काउंसलिंग में ही पूरा फीस जमा करना होगा, लेकिन वहाँ पे पहले क्या होता था दोस्त कि आपको काउंसलिंग चार्ज ओनली ढाई सौ रुपये लगता था, ठीक है। और आपका जब जैसे ही कॉलेज मिलता था तो कॉलेज सीट लॉक के लिए आपको तीन हज़ार रुपये पे करने पड़ते थे। लेकिन इस बार से पूरा सिस्टम आपको चेंज करा किया हुआ मिलेगा। क्या है दोस्त इन्फॉर्मेशन, वीडियो एंड तक देखिए ताकि आपको समझ में आ जाए। और आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। ये चैनल दोस्त पॉलिटेक्निक एंट्रेंस एग्जाम स्टूडेंट के लिए है, ऐसे बनाया गया है दोस्त क्योंकि पॉलिटेक्निक से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन हो तो हर स्टूडेंट के पास सबसे पहले पहुंचे। वीडियो को शेयर करिए दोस्त ताकि सभी लोगों के पास पहुंचे और जितने भी स्टूडेंट हैं यहाँ पे देख रहे हैं ध्यान से एक एक बात समझेंगे। आपका न्यू पैटर्न से ही इस बार काउंसलिंग होगा। क्या दोस्त यहाँ पे फीसों में पूरी तरह से बदलाव किया गया है, तो इन्फॉर्मेशन दोस्त यहाँ पे है। संयुक्त प्रवेश परीक्षा परिषद ने प्रदेश के पॉलिटेक्निक कॉलेजों में दाखिलों के लिए प्रस्तावित काउंसलिंग की प्रक्रिया में बदलाव किया गया है। आप सभी को पता होगा कि आपकी काउंसलिंग कितनी को है, तीस तारीख से स्टार्ट हो रही है, तीस यहाँ पे सितंबर से। और दोस्त यहाँ पे इस बार छात्रों को जीरो फीस का लाभ नहीं मिलेगा। जीरो फीस कहने का मतलब क्या है दोस्त, यहाँ पे आपको टोटल क्या है ढाई सौ रुपये ही यहाँ पे जमा होते थे। बाद में आपको जैसे आपको कॉलेज मिल जाता था, मिलने के बाद आपका तीन हज़ार रुपये सीट लॉक का जमा होता था। उसके बाद आपका जो पैसे जो बचते थे तीन हज़ार आप जो देते हैं वो आपके कॉलेज के नाम पे ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। और जो आपका बचा हुआ पैसे होते हैं वो आप एडमिशन के टाइम, यानी एडमिशन के टाइम आपको सात हज़ार या आठ हज़ार रुपये वहाँ पे जमा करने होते थे। लेकिन इस बार पूरा ही सिस्टम यहाँ पे चेंज किया हुआ है। सिस्टम क्या है, उन्हें जीरो फीस का लाभ नहीं मिलेगा और काउंसलिंग प्रक्रिया के दौरान ही पूरी फीस जमा करनी होगी। अर्थात कहने का मतलब ये है दोस्त, आपको एडमिशन लेना ही लेना है, आपको काउंसलिंग में ही पूरी फीस जमा करनी है। गवर्नमेंट की जो फीस है दोस्त वो आपका ग्यारह हज़ार दस रुपये है, ठीक है। इनके मुताबिक दोस्त आपको ग्यारह हज़ार दस रुपये पे करने होंगे काउंसलिंग के टाइम, ठीक है। ये जो आपके काउंसलिंग के टाइम पे करने होंगे ये मैं आपको आगे डिटेल में बताऊंगा। यहाँ पे दोस्त सचिव एस के वैश्य सर ने बताया है कि शासन के निर्देशों के अनुसार से हिसाब ने यह बड़ा बदलाव किया गया है। अभी तक जो काउंसलिंग के दौरान करीब तीन हज़ार रुपये, जैसा कि मैंने आपको बताया तीन हज़ार रुपये जमा करने होते थे और इसमें से ढाई सौ रुपये आपकी काउंसलिंग की फीस लगती थी और बाकी जो पैसा होता था वो आपके संबंधित संस्थान जो आपके कॉलेज मिले हैं उनके यहाँ पे ट्रांसफ़र कर दिया जाता था। छात्र जो बकाया फीस होता था वो कॉलेज में एडमिशन के टाइम में वहाँ पे देते थे। और यहाँ पे क्या है, नेक्स्ट आपका है कि संयुक्त प्रवेश परीक्षा परिषद एस के वैश्य सर ने बताया कि काउंसलिंग के पैटर्न में काफ़ी बदलाव हुआ है। सभी राउंड की जितने भी काउंसलिंग होगी वो आपकी ऑनलाइन होंगी। अभ्यर्थी की दस्तावेजों के लिए दूसरे जिलों में नहीं जाना पड़ेगा, वह अपने ही जिलों में बने केंद्रों पर सत्यापन करा सकेंगे। अभ्यर्थी को काउंसलिंग के दौरान ही पूरी आपकी फीस जमा करनी होगी। काउंसलिंग की फीस काटकर बाकी संबंधित संस्थानों को भेज दिया जाएगा। उन्होंने साफ कहा है कि जीरो फीस पर दाखिला लेने वाले छात्र छात्राओं को इस बार सबसे पहले कॉलेज की फीस जमा करनी होगी। तो अर्थात दोस्त यहाँ पे जितना आपको यहाँ पे कुल मिलाकर दोस्त आपका ये है कि अगर आपको यहाँ पे जो आपका ढाई सौ लगता था वो आपके यहाँ पे चार्ज लग सकते हैं, लेकिन जो तीन हज़ार लगता था इसके जगह पे आपको टोटल यहाँ पे ग्यारह हज़ार दस रुपये जो कि गवर्नमेंट की फ़ीस है, किसी किसी कॉलेज की थोड़ी सी अंतर आ जाती है, लगभग दोस्त यहाँ पे आप बारह हज़ार के समथिंग मांग सकते हैं, ठीक है। तो बारह हज़ार के समथिंग वो आपका काउंसलिंग के ही टाइम लग जाएगा, ऑनलाइन आपको पे करने होंगे, ठीक है। ये तो रहा दोस्त आपका काउंसलिंग से रिलेटेड। आप हमारे चैनल के साथ लगातार बने रहिएगा। मैं आपको दोस्त बताऊंगा कि काउंसलिंग के लिए इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट बहुत ही जल्द दोस्त आएगी आपकी न्यू वीडियो। काउंसलिंग के लिए इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स, कोई भी स्टूडेंट को कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए या कोई भी मन में क्वेरी हो तो आप सीधा कमेंट बॉक्स में जाइए और हमें कमेंट करके बताइए आपको जानना क्या है। आशा करते हैं दोस्त इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करिएगा और अपने दोस्तों में शेयर करिएगा ताकि उनके पास भी इंफॉर्मेशन पहुंच सके। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।